UPMRC JE की तैयारी को ध्यान में रखते हुए आज हम जीएस और रीजनिंग दोनों के टॉपिक को लेकर आए हैं, जिसमें जीएस के कुछ क्वेश्चन होंगे, करंट अफेयर भी होगा, उसमें जीएस का भी पोर्शन होगा और हम लोग मॉक राउंड वन करने वाले हैं। देखते हैं कौन कौन से क्वेश्चन है और इसमें थोड़ा रीजनिंग के भी क्वेश्चन होंगे। तो अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलो क्लास को स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा बात ना करते हुए, वक्त बहुत कम है अपने पास। देखिए पहला क्वेश्चन कौन सा कह रहा है, पहला क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि जो आपका जनवरी 2022 में ऑस्ट्रेलिया ओपन हुआ, आप सभी को पता है कि जो आपका टेनिस का या आपका जो आपका चार ग्रैंड स्लैम होते हैं, इसमें ऑस्ट्रेलिया ओपन होता है, फ्रेंच ओपन होता है, विंबलडन ओपन होता है, आपका यूएस ओपन होता है। तो उसमें से पूछा आपका ऑस्ट्रेलिया ओपन अभी वोमेंस वाला किसने जीता है, तो किसने जीता है भैया, उसने एस्ले बार्टी ने जीता है। अगर आपसे पूछे कि एस्ले बार्टी कौन है, कैसे हैं, तो ये एस्ले बार्टी जो है ऑस्ट्रेलिया की रहने वाली महिला हैं और इन्होंने अभी हाल ही में संन्यास ले लिया है। पर इन्होंने ऑस्ट्रेलिया ओपन 2022 में मेंस के अंदर नहीं, वोमेंस में इन्होंने जो है महिला एकल खिताब जीता। अगर आपसे पूछ लें मान लो कि मैया मेंस में किसने जीता है, तो राफेल नडाल जो कि आपके स्पेन के रहने वाले हैं, राफेल नडाल ने जो है मेंस का जीता है, इस बात को ध्यान रखना, ठीक है। और सेरेना विलियम्स ये भी टेनिस के खिलाड़ी हैं, अभी इन्होंने संन्यास ले लिया, इनको भी ध्यान रखना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कौन सा है, विराट कोहली के बारे में क्वेश्चन यहाँ पूछा गया है कि विराट कोहली ने भारतीय पुरुष जो क्रिकेट टीम के कप्तान थे, आप सभी को पता है, तो इन्होंने जो है अब पद, कप्तान का पद छोड़ दिया है। कोहली ने किस वर्ष भारतीय टीम के कप्तान के रूप में एम एस धोनी की जगह ली थी? आप सभी को पता है कि इससे पहले जो थे एम एस धोनी जो थे उनके स्थान पर विराट कोहली आए थे, लेकिन किस वर्ष उन्होंने एम एस धोनी से जगह ली थी, तो सन 2015 में इन्होंने जो है विराट कोहली जो कि आपके भारतीय पुरुष क्रिकेट टीम के टेस्ट कप टेस्ट के, के कप्तान थे, इन्होंने अब अपना पद छोड़ दिया है, लेकिन जब जगह इन्होंने ली थी 2015 से इन्होंने जगह ली थी। इस बात को आपको ध्यान रखना है। इनके बारे में एक और भी जानकारी यहाँ पे दी हुई है कि विराट कोहली ने भारतीय पुरुष क्रिकेट टीम के टेस्ट कप्तान का पद छोड़ दिया, लेकिन कोहली ने दो हज़ार पंद्रह, दो हज़ार पंद्रह में भारतीय टीम के कप्तान के रूप में एम एस धोनी की जगह ली थी। अड़सठ मैचों में 40 जीत के साथ सफल टेस्ट कप्तान बने, मतलब जो है अड़सठ मैच इन्होंने खेले और 40 मैच ऐसे इन्होंने जीते जिसमें आपने जो है कप्तानी के रूप में इन्होंने जीत चुके हैं। वह ऑस्ट्रेलिया में टेस्ट सीरीज जीतने वाले पहले एशियाई कप्तान बने। कोहली ने 2021 में टी ट्वेंटी कप्तान के रूप में पद छोड़ दिया था, ठीक है। जब टी ट्वेंटी आपका कप्तानी पद आया तो उन्होंने पद अपना छोड़ दिया था। तो लेकिन क्वेश्चन जो पूछा गया है कि एम एस धोनी से इन्होंने कब अपना, कब ये एम एस धोनी की जगह पर कब ये कप्तान बने थे, सन 2015 में, याद रखना सन 2015 में इन्होंने जो है कप्तान बने थे। अगला क्वेश्चन आपका कौन सा है, अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया यहाँ पे कि सन 2022 में जो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की जो सम्मेलन होता है वो कहाँ पे हुई है, तो ध्यान रखना जो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का सम्मेलन हुआ है मेज़बानी जिसने किया तो आपका दावोस किया है, दावोस आपका जो है दावोस ने किया है। अच्छा, वाशिंगटन डीसी के अंदर आपका जो वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर स्थित है, इसको भी आपको ध्यान रखना है। लंदन, ठीक है, लंदन, पेरिस, ठीक है, लंदन के अंदर देखो वाशिंगटन का वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर यहाँ पे है। फ्रांस की राजधानी क्या हो जाती है? पेरिस है। यहाँ करेंसी क्या चलती है आपकी? यूरो चलती है। क्या चलती है? यूरो चलती है, यूरो चलती है। इस बात को भी आपको ध्यान रखना है। ठीक, अगला क्वेश्चन आपका कौन सा है कि जनवरी 2022 में खेलो उत्कृष्टता नीरज चोपड़ा को, भैया देखो नीरज चोपड़ा वैसे तो बहुत महत्वपूर्ण है, पर अगर कुछ एग्जाम में बने तब तो महत्वपूर्ण है। नीरज चोपड़ा जो है परम विशिष्ट सेवा पदक से इनको समेत किया गया। नीरज चोपड़ा के बारे में बहुत सारी जानकारी यह है कि इन्होंने टोक्यो ओलंपिक के अंदर, टोक्यो ओलंपिक के अंदर एकमात्र जो गोल्ड आया था इन्होंने ही लेकर आया था, नीरज चोपड़ा ने ही। ठीक है, नीरज चोपड़ा ने ही। और कब लेकर आए थे ये? सात अगस्त दो हज़ार इक्कीस को। इसीलिए आप सभी को अगर याद होगा सात अगस्त को हम लोग एक दिवस मनाते हैं, उस दिवस का नाम क्या है जिसको पता हो बताए। उस दिवस का नाम है भाला फेंक दिवस, जो कि इन्हीं के, इन्हीं के इन्हीं दिन उन्होंने जो है सात eighty eight point something, eighty eight point four eight something जो उन्होंने भाला फेंका था, और इसी के उपलक्ष्य में इनको जो है गोल्डन अवार्ड इनको मिला था यहाँ पे टोक्यो ओलंपिक के अंदर में। और ये जो है एक रेशियो दो रेशियो फोर अगर बात करें तो एक गोल्ड दो सिल्वर चार ब्रॉन्ज आपके लिए इंडिया के लिए आया था, जिनमें से एक जो गोल्ड था नीरज चोपड़ा का था। इनकी एक पुस्तक है, ध्यान रखना, the golden boy of Neeraj Chopra, the golden boy of Neeraj Chopra, जिनकी पुस्तक है संदीप सिंह गिल करके है, नवदीप सिंह गिल करके उन्होंने लिखी थी, इनके ऊपर पुस्तकें लिखी गई है। तो यहाँ पे पूछा गया है कि जनवरी दो हज़ार बाईस में खेलों में उत्कृष्टता के लिए नीरज चोपड़ा को निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार दिया गया? तो परम विशिष्ट सेवा मेडल दिया गया है, इस बात को ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन पूछा गया है कि पद्म पुरस्कार, आप सभी को पता है कि 2022 के पद्म पुरस्कारों की घोषणा की गई है, तो 2022 में कुल कितने व्यक्तियों को मिला है? ये जो पद पूछा गया है ये पद्म भूषण, पद्म भूषण, पद्मश्री और पद्म विभूषण, ये तीनों को मिला करके पूछा गया यहाँ पे कि तीनों मिला करके टोटल कितना अवार्ड इन्होंने जीता था। तो तीनों मिला करके कुल 128 व्यक्तियों को मिला था अवार्ड ये। जैसे अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे देखो 128 व्यक्तियों को मिला है, क्या एक सौ अट्ठाईस व्यक्तियों याद करना जरूरी है? याद करना जरूरी बिल्कुल नहीं है आपके लिए। जो पद्म विभूषण है वो दिया गया है, किसको दिया गया है? पद्म विभूषण आपको दिया गया है। आपको ध्यान रखना होगा कि जो आपके प्रभा अन्य हैं, प्रभा अन्य है, और एक नाम जो है आपका कल्याण सिंह है, कल्याण सिंह करके हैं, शायद नाम लिखा होगा, दिखा देता हूँ आपको। यहाँ पर देख लेते हैं, यहाँ पे कुछ जानकारी ये है कि 2022 के लिए एक सौ अट्ठाईस लोगों को तीन श्रेणियों में, मतलब तीनों, तीनों श्रेणियों मिलाकर पद्मश्री, पद्म भूषण और पद्मश्री, मतलब पद्म विभूषण, पद्म भूषण, पद्मश्री, तीनों मिलाकर के 128 लोगों को ये अवार्ड दिया गया है। गृह मंत्रालय ने 25 जनवरी 2022 को देश के सर्वोच्च नागरिक पद्म पुरस्कारों की घोषणा की है, जिसमें से गायक सोनू निगम को और ओलंपिक स्वर्ण पदक विजेता नीरज चोपड़ा को पद्मश्री दिया गया है। इस बात को ध्यान रखना।
जो पद्मश्री अवार्ड है इस बार सोनू निगम और जो ओलंपिक स्वर्ण पदक जीता जो आपके नीरज चोपड़ा जी हैं, इनको पद्मश्री दिया गया है, ठीक है। और जो आपको याद रखना है इन चारों लोगों को जो कि पद्म विभूषण ये अवार्ड हैं, कौन से हैं, तो ये पद्म विभूषण वाले अवार्ड हैं, पद्म विभूषण अवार्ड हैं, ये जो दिए गए हैं सुश्री प्रभा अन्य को कला के क्षेत्र में, राधेश्याम खेमका को मरणोपरांत साहित्य और शिक्षा के क्षेत्र में, जनरल बिपिन रावत को भी दिया गया है किस क्षेत्र में, मरणोपरांत सिविल सेवा के क्षेत्र में, और मरणोपरांत श्री कल्याण सिंह को दिया गया सार्वजनिक कार्य के लिए। श्री कल्याण सिंह जो हैं उत्तर प्रदेश के भूतपूर्व जो हैं आपके मुख्यमंत्री रह चुके हैं, अब इनका भी निपटारा मतलब इनका भी निधन हो चुका है, सॉरी निधन हो चुका है, ठीक है। इस बात को आपको ध्यान रखना है। सुश्री प्रभा अन्य जो कला के क्षेत्र में है, सुश्री राधेश्याम खेमका मरणोपरांत साहित्य और शिक्षा के क्षेत्र से हैं, जनरल बिपिन रावत आपके जो है सिविल सेवा से हैं, श्री कल्याण सिंह का मरणोपरांत सार्वजनिक कार्यों से इनका संबंध है, ठीक है। तो ये सारे याद रखना। बाकी यहाँ पे ये सारे अवार्ड पद्मश्री के हैं, तो यहाँ पे सब नहीं याद रखना है, बस याद रखना जो इंपॉर्टेंस हैं। तो याद रखना यहाँ पे जो ये पद्म भूषण वाले अवार्ड हैं, इसमें से याद रखना श्री देव जो आपके देवेंद्र झाझड़िया खेल संबंधित है, देवेंद्र झाझड़िया चूरू राजस्थान के रहने वाले हैं, इनको इन्हों इस बार जो है पद्म भूषण अवार्ड दिया गया है। कितना दिया गया? पद्म भूषण अवार्ड दिया गया। इनका नाम याद रखना। और आपके जो हैं दो ऐसे हैं, एक आपके सत्या नडेला और एक सुंदर पिचाई जो गूगल के सीईओ हैं, गूगल के सीईओ को मिला है सुंदर राज पिचाई सत्य सत्या नडेला को। ये दोनों इंपॉर्टेंट हो जाते हैं अगर पूछा जाएगा। और श्री साइरस पूनावाला इनको दिया गया है। और एक नाम याद हो जाएगा तो याद रखना गुलाम नबी आज़ाद का, गुलाम नबी जो आज़ाद हैं इनको भी दिया गया किसमें, सार्वजनिक कार्यों के लिए दिया गया है। तो पद्म विभूषण में चारों याद रखना है, जो आपके पद्म भूषण हैं उनमें चारों याद रखना है, लेकिन पद्म भूषण में आपको बस केवल इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट याद रखने हैं, अगर इतने अगर याद रखें तो काम बन जाएगा, क्योंकि सत्ता सत्ता नाम याद करना कोई ज़रूरी नहीं है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आपका है, पूछा गया यहाँ पे कि जो उस स्पेस टेलीस्कोप का क्या नाम है जो जनवरी 2022 में पृथ्वी से 10 लाख मील दूर अपने गंतव्य स्थान पर पहुँच जाएगा। तो उस स्पेस टेलीस्कोप का जो नाम है जनवरी 2022 में पृथ्वी से 10 लाख मील दूर अपने पहुँच जाएगा, वो जो है भैया है जेम्स वेब टेलीस्कोप है। इस बात को ध्यान रखना। हबल स्पेस टेलीस्कोप आपने सब होगा सुना होगा, क्योंकि शायद उत्तराखंड के अंदर यहीं पे जो है इसको स्थापित किया गया उत्तराखंड के आसपास में जो ये, लेकिन ये याद रखना है, कहा है कि 10 लाख मील दूर अपने गंतव्य स्थान पहुँच जाएगा, वो है जेम्स वेब टेलीस्कोप करके आपका, उस बात को ध्यान रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, भारत ने चुनाव आयोग, चुनाव आयोग के स्थापना दिवस को चिन्हित करने के लिए किस दिन को राष्ट्रीय मतदाता दिवस के रूप में मान्यता बनाई है? तो 25 जनवरी को। आप सभी को बता दूँ कि 25 जनवरी, 25 जनवरी 1950 को इसकी स्थापना हुई थी, इसीलिए 25 जनवरी को ही हर साल या हर 25 जनवरी को नेशनल वोटर्स डे मनाया जाता है। क्या मनाया जाता है? नेशनल वोटर्स डे के रूप में इसको सेलिब्रेट किया जाता है।
इसमें जो होते हैं एक मुख्य आयुक्त होते हैं और दो चुनाव आयुक्त होते हैं। मुख्य आयुक्त में इस समय श्री राजीव कुमार, राजीव कुमार जो करके हैं, राजीव कुमार इसमें मुख्य चुनाव आयुक्त हैं। बाकी अनूप चंद्र पांडे, अनूप चंद्र पांडे याद रखना, अनूप चंद्र पांडे और अरुण गोयल, और आपके जो अरुण गोयल हैं ये जो है वर्तमान में मुख्य चुनाव आयुक्त के जो चुनाव आयुक्त होते हैं उनके नीचे दो लोग होते हैं, वो आपके अनूप चंद्र पांडे अरुण गोयल हैं। जाकि मुख्य चुनाव जो आयुक्त हैं वो आपके जो हैं राजीव कुमार जी हैं मुख्य मुख्य चुनाव आयुक्त। पच्चीस जनवरी को नेशनल मतदाता दिवस मनाया जाता है। जनवरी के कुछ महीने इंपॉर्टेंट, जनवरी के कुछ दिवस इंपॉर्टेंट, जैसे मान लो जनवरी का एक दिवस आपका तेईस जनवरी है, तो तेईस जनवरी को क्या मनाया जाता है? तो तेईस जनवरी को आपका जो है पराक्रम दिवस मनाया जाता है। क्या मनाया जाता है? पराक्रम दिवस। पराक्रम दिवस आपको तेईस जनवरी को मनाया जाता है। ठीक है, कुछ इंपॉर्टेंट डे उनको रिवाइज कर लेते हैं थोड़ा सा। ठीक है, और एक दिवस है आप बताइएगा, वो दिवस है सोलह जनवरी को, सोलह जनवरी को, सोलह जनवरी को आपको क्या मनाया जाता है? तो startup day, national startup day करके है वो मनाया जाता है। पंद्रह जनवरी को कौन सा दिवस मनाया जाता है? पंद्रह जनवरी को याद रखना, पंद्रह जनवरी को आपका जो है आर्मी डे, आर्मी डे मनाया जाता है। और अब बता दूं कि जो प्रवासी भारतीय दिवस है इसी महीने में नौ जनवरी को मनाया जाता है। नौ जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस आपको मनाया जाता है। इस बार जो होगा 2023 का, 2023 का जो प्रवासी भारतीय सत्रहवें नंबर का होगा। आपको बता दूं कि 9 जनवरी 1915 को दक्षिण अफ्रीका से महात्मा गांधी जी वापस लौट के आए थे। इसी उपलक्ष्य में हर साल 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस नहीं, हर दो साल में एक बार, हर दूसरे साल मनाई जाती है, सॉरी, हर दो साल में एक बार मनाया जाता है। सन 2023 वाला जो होगा सत्रहवें नंबर का होगा। ये कहाँ पे मनाया जाएगा? तो ये आपका इंदौर, इंदौर में इसका आयोजन होगा। तो इस बात को इतनी जानकारी आपको ध्यान रखनी है। जनवरी के कुछ महत्वपूर्ण दिवस से एक है आपका दस जनवरी। दस जनवरी की अगर बात करते हैं, दस जनवरी को क्या मनाया जाता है? दस जनवरी को आपका जो है विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है। क्या मनाया जाता है? विश्व हिंदी दिवस आपका दस जनवरी को मनाया जाता है। और अगर हम बात करें चौदह सितंबर को जो है आपका राष्ट्रीय हिंदी दिवस मनाया जाता है, इस बात को भी ध्यान रखना। ठीक है, तो इतनी सारी जानकारी जो है जनवरी से रिलेटेड थी, तो आपको जनवरी के जितने महत्वपूर्ण दिवस हमने बताए तो सारे को याद रखना है। और यहाँ जो क्वेश्चन पूछा गया उस क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो क्वेश्चन का आंसर होगा पच्चीस जनवरी। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपका क्या पूछा है कि कौन सा ऐसा देश है जिन्होंने अपनी राजधानी को बदलने का निर्णय लिया है, वो भी नुसंतारा। तो मैंने अपने करंट अफेयर की क्लास जो साढ़े सात बजे होती थी मैंने उसमें प्रैक्टिस में कराया था। तो देखो क्वेश्चन बन भी चुका है, एग्जाम में आ भी चुका है ये क्वेश्चन कि इंडोनेशिया, इंडोनेशिया ने क्या कर दिया है कि अपनी राजधानी इसकी जकार्ता आपको पता है, जकार्ता में ही आपने पढ़ा होगा कई बार, association of South East Asian nation का हेडक्वार्टर भी यहीं पर स्थित है। और जकार्ता में इसकी राजधानी नुसंतारा को चेंज कर दिया गया, किसको? नुसंतारा में बदलने का इसका निर्णय लिया गया है। ठीक है, लाओस की राजधानी क्या है? वियंतियान है। कंबोडिया, ठीक है, लाओस का आपका वियंतियान है। ठीक है, और इंडोनेशिया आपका हो जाता है राइट आंसर यहाँ पे, इस बात को ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन आपका कौन सा है? अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है जनवरी 2022 में निम्नलिखित में से किसने ऑस्ट्रेलिया ओपन पुरुष का, देखो मैंने क्वेश्चन पूछा अभी पहली पहला जो क्वेश्चन था कि ऑस्ट्रेलिया ओपन जो था, जो आपके ओपन बैडमिंटन जो, जो मतलब ऑस्ट्रेलिया ओपन ये होता है, इसमें जो है जैसे कि इसमें है ऑस्ट्रेलिया में एक मेंस वाला था, तो मेंस वाला किसने जीता है? राफेल नडाल ने जीता है। किसने जीता है? राफेल नडाल ने, राफेल नडाल ने जीता है। और आपका जो है वोमेन्स वाला किसने जीता है? तो एस्ले बार्टी ने जीता है। कहाँ जीता है? एस्ले बार्टी ने जीता है, ठीक है। वो कहाँ की रहने वाली हैं? ऑस्ट्रेलिया की। इन्होंने संन्यास भी ले लिया है। राफेल नडाल कहाँ की? स्पेन के। तो राफेल नडाल इसका राइट आंसर हो जाएगा। राफेल नडाल ने ऑस्ट्रेलिया ओपन भी जीता, फ्रेंच ओपन भी जीता है, ठीक है, दोनों इन्होंने जीता है, ठीक है। और जो आपका विंबलडन हो जाता है उसको जीता है नोवाक जोकोविच ने, और कार्लोस अल्कराज ने यूएस ओपन वाला जीता है, यूएस ओपन वाला जीता है। इस बात को भी ध्यान रखना। आपको बता दूं कि Australia open, French open, Wimbledon और यूएस ओपन ये दोनों सा है, ये दोनों जो है एक साथ होते हैं, मतलब कि ये दोनों जो है आपके एक साथ नहीं होते, मतलब कुछ क्रम में होते। जैसे सबसे पहले आपका ऑस्ट्रेलिया ओपन हो जाता है, उसके बाद फिर आपका फ्रेंच ओपन होता है, फिर उसके बाद आपका विंबलडन ओपन होता है, फिर आपका यूएस ओपन होता है, ठीक है। इनको ध्यान रखना कि ऑस्ट्रेलिया ओपन और जो ऑस्ट्रेलिया ओपन जो यूएस ओपन होता है, ये दोनों आपके हार्ड कोर्ट पे खोले जाते हैं। फ्रेंच ओपन आपका जो है क्ले कोर्ट पे खेला जाता है, और जो आपका विंबलडन ओपन है वो आपका ग्रास कोर्ट पे खेला जाता है। इस बात को भी ध्यान रखना, क्वेश्चन में भी पूछ सकता है, क्रम पूछ लेता है कि कौन से क्रम में होते हैं। तो सबसे पहले जनवरी के पहले सप्ताह में ऑस्ट्रेलिया, फिर आपका फ्रेंच ओपन, फिर आपका विंबलडन ओपन, फिर आपका यूएस ओपन होता है, ठीक। इस बात को भी ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन कौन सा है? अगला क्वेश्चन आपका है कि जनवरी 2022 में, जनवरी 2022 में निम्नलिखित में से किसे ICC T twenty women's team of the year में शामिल किया गया है? तो किसको आईसीसी टी ट्वेंटी में शामिल किया गया है? तो आपको ध्यान रखना है स्मृति मंधाना को। स्मृति मंधाना को ICC T twenty women's of the team of the year में इसको सम्मिलित किया गया है, इस बात को भी ध्यान रखना है। तो ये आपके जीएस के क्वेश्चन यहाँ तक 10 क्वेश्चन थे लगभग, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपने इसको कंप्लीट कर लिया है। अब हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन, रीजनिंग के साइड की तरफ बढ़ते हैं। कुछ रीजनिंग के भी क्वेश्चन है, देखते हैं कौन से ऐसे क्वेश्चन है जो रीजनिंग के आपके हैं। तो रीजनिंग में देखते हैं भैया, पहला क्वेश्चन आपका है, देखो रीजनिंग में आपको प्रैक्टिस करनी है कि फेमिनाइन को लिखा गया है E N I M I N F, तो होमवर्क का कोड क्या होगा, ठीक है। देखो रीजनिंग में जो है पूरा क्वेश्चन नहीं सॉल्व करना होता, क्वेश्चन को आपको बस समझना होता है कि कहाँ पे क्या हो रहा है। यहाँ पे देखो फेमिनाइन से अगर ये हो रहा है तो इसका मतलब तो यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे आपका हो रहा है, यहाँ पे जो फेमिनाइन को लिखा जा रहा है ई एन, तो लास्ट का क्या है ई एन है, तो लास्ट में जो है ई एन है तो ई एन ले लिया। अब ई एन के बाद जो है क्या आ रहा है आपका I am आ रहा है, मतलब कि दो संख्या दो वर्ड छोड़ के पीछे वाली संख्या, तो I N I am हो गया। फिर उसके बाद क्या है I N है, तो फिर से आपका I N कर दिया और ई एफ कर दिया, मतलब पीछे के दो लेटर लिए जा रहे हैं। तो मतलब कैसे करोगे यहाँ पे, तो कैसे होमवर्क करोगे, तो होमवर्क का यहाँ तो क्या हो जाएगा, होमवर्क आपका होगा भैया कि सबसे पहले आर के लो, तो आर के देखो मतलब के आर के नहीं मतलब के आर आएगा, पीछे से क्या आएगा के और आर आएगा। तो आप देखो पीछे से एन ई था तो आगे मतलब जो है जो फेमिनाइन लिखा गया ई एन ई एन ई था, तो क्या कर दिया गया उसको ई एन कर दिया, मतलब ई पहले फिर एन बाद में, तो ऐसे ई एन बाद में, ऐसे के पहले फिर आर बाद में। तो आप देखो इतना ही आपने कर लिया के आर, आपको पूरा करने की जरूरत नहीं है। आपने देखा बस केवल एक ही ऑप्शन में के आर पहले आ रहा है, बाकी सब में एम आ रहा है, इसमें आर आ रहा है, इसमें ओ आ रहा है, तो एक ही ऑप्शन सीधा राइट आंसर होगा। जो लोग कहते हैं स्पीड कैसे बढ़े रीजनिंग में, तो रीजनिंग ऐसी स्पीड बढ़ती है। अब क्या होगा कि आपको पता है यही आंसर होगा, पर आप इसको लगाए पड़े हो, यही क्वेश्चन कोई अगला वक्त दस सेकंड में करके निकल जाएगा, आप उसी को तीस सेकंड लगा दोगे। तो अब ये जो बीस सेकंड आपने इस क्वेश्चन पे दिया, ये फालतू का टाइम दिया, तो ऐसे ही आपकी टाइम सेविंग होती है, ठीक है, रीजनिंग में कि कम समय में कैसे स्पीड एक्यूरेसी बढ़ जाती है। तो आपको पता है ना कि यही होगा, क्योंकि आपने पहले पता कर लिया कि फेमिनाइन से अगर E N M N I F हो रहा है, जो दूसरा लेटर बन रहा है, तो होमवर्क से जो दूसरा लेटर बनेगा उसमें कैसे शुरुआत होगी। तो आपको पता है के आर से शुरुआत होगी, तो के आर पहले तीसरे ही वर्ड में है, तो टी आर आपका ये आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका कौन सा है, देखो अगला क्वेश्चन में बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसमें अगर आपको जीएस की नॉलेज होगी तभी आप कर पाएंगे। इसमें जो है भारत के जो प्रधानमंत्री का क्रम है वो दिया गया है, बताना इसमें क्रम में कौन सा होगा। तो आपको सबसे पहले बताना है कि लाल बहादुर शास्त्री, अटल बिहारी वाजपेयी, जवाहरलाल नेहरू, इन पांचों में से सबसे पहले प्रधानमंत्री कौन थे। तो भारत के प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे, पंडित जवाहरलाल नेहरू थे ना। तो तीन नंबर पे आएंगे ये, सबसे मतलब पहले इनको लगाना, सार्थक क्रम में लगाना है। तो सबसे पहले अटल बिहारी, सॉरी अटल, सबसे पहले जवाहरलाल नेहरू तीन नंबर पे आएगा। उसके बाद जो थे जवाहरलाल नेहरू, लाल बहादुर शास्त्री एक नंबर। उसके बाद लाल बहादुर शास्त्री के बाद कौन थे, तो इंदिरा गांधी जी थी हमारे देश के प्रधानमंत्री। इंदिरा गांधी के बाद कौन आता है, अटल बिहारी वाजपेयी। फिर चौथे नंबर मनमोहन सिंह आते हैं। मनमोहन सिंह को तो आप लोग जानते ही होंगे जब आपके भारत के प्रधानमंत्री थे यार, ठीक है। तो तीन एक पाँच, ऑप्शन नंबर एक आपका हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा। मतलब पांच जो नाम दिए गए हैं वो भारत के प्रधानमंत्री रह चुके हैं, उन फिर उनके कालक्रम के अनुसार लगाना है कि सबसे पहले कौन था, उसके बाद कौन था, फिर उसके बाद कौन था, इस तरीके से आपको लगाना था यहाँ पे। तो सबसे पहले आपके जवाहरलाल नेहरू थे, भारत के प्रथम प्रधानमंत्री वही थे। उसके बाद फिर लाल बहादुर शास्त्री, फिर आपके इंदिरा गांधी, फिर आपके अटल बिहारी वाजपेयी, फिर आपके मनमोहन सिंह, ठीक। अगला क्वेश्चन आपका कौन सा है, अगला क्वेश्चन देखो ये सीरीज का क्वेश्चन है भैया ना, सीरीज का क्वेश्चन है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऐसे क्वेश्चन जो होते हैं अगर दिमाग वहाँ पे नहीं काम करे तो हम ऐसे क्वेश्चन को छोड़ के आते हैं, पर हमको छोड़ना नहीं है। एक कामा छः कामा सात कामा तेरह कामा बीस कामा तैंतीस, यहाँ बताओ क्या हो रहा है। यहाँ कुछ नहीं, बहुत ही आसान है। यहाँ पे, यहाँ पे क्या हो रहा है, पहले दोनों को जोड़ दिया, एक छः सात, सात छः तेरह, तेरह सात, तेरह सात बीस, बीस तेरह तैंतीस, आगे भी बीस होता है, इसको जोड़ो कितना होगा आपका तिरपन हो जाएगा। तिरपन इधर राइट आंसर, देखो तिरपन इधर राइट आंसर, तिरपन इधर राइट आंसर होगा, बिल्कुल आपका देख रहे हो तिरपन इधर राइट आंसर। तो इस तरीके से भैया क्या होता है रीजनिंग के क्वेश्चन करना होता है। थोड़ा आज रीजनिंग के क्वेश्चन मेरे पास कम थे, तो आज हम नेक्स्ट क्लास में रीजनिंग क्वेश्चन और करेंगे। हो सकता है एक रीजनिंग की मैराथन, मैराथन कर लें जिसमें कम से कम पचास से साठ या सौ क्वेश्चन होंगे जो रीजनिंग के ही होंगे, ताकि आपके UPMRC JE के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वो साबित हो सकें। तो कम से कम पचास क्वेश्चन तो होंगे ही, तो आप उसको एक मैराथन के तौर पर कर लेंगे। तो ठीक है, मिलते हैं फिर कल नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए thank you, जय हिंद, जय भारत।